वेलो प्रेंड्स, वेलकम बेक टू मैं चैनल तो आज मैं आपको बताऊंगी यह अम्रेला कट जो स्लीव होती है वो किस तरह से कटिंग की जाती है तो आप इस वीडियो को सुरू से अंड तक ध्यान से देखि तो आपको समझ में आएगा तो चलो शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमने कपड़ा लिया है इसको हमने करना है इसको चार फोल्ड में किया इस तरह से एक, दो, तीन, और चार, यह चार फोल्ड में हो जाएगा, इस तरह से हमको चार फोल्ड में करना है, अब हमको यहां से, इस तरह से हमने इसको फोर फोल्ड में किया है, अब हम यहां से इसको निशान लगाएंगे, यहां से हम तीन इंच पर निशान लगाएंगे इस तरह से यहां से तीन इंच को निशान लगाएंगे और यहां से लिहां इस तरह से तीन इंच को निशान लगाएंगे इस तरह से तीन इंच को निशान लगाएंगे और यहां से सेंटर से भी हां तीन इंच पर निशान लगाएंगे इस तरह से और इसको हम गोल्ड शेप दे देंगे इस तरह से गोल्ड शेप दे देना है इस तरह यहां से हमको देखना है कितना है तो यह साड़े पांच आ रहा है यहां से यहां से हम टेप रखेंगे यहां से टेप रखेंगे और यहां से हमको देखना है कितना लंबा आ रहा है तो यह साड़े पांच इंच आ रहा है तो हमको इस सैट से भी साड़े पांच इंच लेना इ यहां से हम साड़े 5 इंच पर निशान लगाएंगे इस तरह से और यह से हम निशान लगाते गएंगे साड़े 5 इंच कर इस तरह से इस तरह से उनको निशान लगा देना है अब इस कहां इस तरह से गोल शेप दे देंगे इसको राउंड शेप दे देंगे इस तरह से इस तरह से आएगा हमारा अब इसके हम कटिंग कर देंगे तो यहां से हम पहले कटिंग करेंगे इस तरह से हमने इसको कटिंग कर दी है यहां से तो यह इस तरह से आएगा इस तरह से आएगा इस खुलने के बाद इस तरह से आएगा है हमारे दो स्लीव हो गई है इसमें कटिंग कर दी हमने इस तरह से दो स्लीव आगए है इसमें तो इस तरह से आप आसानी से अंब्रेला कट slev होती हो इस तरा से आप कटिंग कर सकते है उस तर और विच्टरा से आएगी खैसिजोर में आमधेला कट को तो एक खुलने के बाद इस तरह से दिख्येगी सभी ओस ciert dif equation control हेडियाए से फिर से श्लीव कि मैंने आपको बताया है जे मैं components तरह से कट्व करें के अगर आज का कभी पसंट आया है और अगर हमारे चैनल को आप नए आये हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए थांक यू वाचिंग वीडियो